हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का। तो आज हम आप सभी लोगों को एक कहानी सुनाएंगे। अगर आप कहानी सुनते होंगे या पढ़ते होंगे तो बहुत ही अच्छी बात होगी। kahaniyan हमें अधिकतर पढ़नी चाहिए। तो देखिए, मेरी कहानी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो कहानी शुरू होती है, एक गांव में एक बूढ़ा किसान रहता था। उस किसान को लोग क्या बुद्धू का बाप बोलते थे। बुद्धू का बाप दिन प्रतिदिन यानी रोज़ अपने खेत में जाता और डंडे इस तरह से बजाकर दो डंडे आपस में इस तरह से लड़ाता था, उससे आवाज़ें निकलती थी, उससे क्या चिड़ियों को भगा भगा देता था। कभी कभार वह क्या ऐसे भी शब्दों का प्रयोग करता था, डंडे बजाता था और कहता था, चिड़िया भाग जाओ नहीं तो मैं तुम्हें क्या एड़ी मीड़ी कीड़ी के बंधन दिखा दूंगा। तो ऐसे रोज़ वह करता था। एक दिन क्या हुआ, उसके खेत में रात में आकर एक बाघ सो गया था और जब दिन हुआ तो बुद्धू का बाप उस खेत में गया और चिड़ियों को बोला, भाग जाओ नहीं तो मैं तुम्हें एड़ी मीड़ी कीड़ी के बंधन दिखा दूंगा। बाघ कुछ ज़्यादा देर तक सो गया था, सुबह हो गई थी। तो जब वह उस बुद्धू के बाप की यह बात उसने सुनी तो उसे लगा कि यह एड़ी मीड़ी कीड़ी का बंधन क्या चीज़ होता है, इसे मुझे देखना है। वह धीरे धीरे क्या बुद्धू के बाप के पास आ गया। जैसे ही बुद्धू का बाप उस शेर को देखा तो बहुत ही डर गया। वह डर गया, लेकिन वह दिमाग से क्या काम लिया। बाघ ने बोला कि भाई, ये ईड़ी मीड़ी कीड़ी का बंधन क्या होता है? तो बुद्धू का बाप बोला, इसे मुझे दिखाना है। यानी बाघ बोला बुद्धू के बाप से, ये ईड़ी मीड़ी कीड़ी का बंधन क्या होता है, मुझे एक बार इसे देखना है। तो बुद्धू का बाप बोला कि इसे देखने में कुछ सामानों की आवश्यकता है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आप लोग इसे ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तब वह बुद्धू का बाप बोला, सबसे पहले इसके लिए आपको क्या एक रस्सी की आवश्यकता होगी। तो जो बाघ था वह जाने जाने लगा क्या रस्सी लेने। तो रस्सी बहुत ही ज़्यादा दूर उसे नहीं जाना पड़ा, क्योंकि कुछ ही रास्तों में क्या गाय बंधी हुई थी। जैसे ही बाघ वहाँ गया तो गाय जो है बाघ को देखकर रस्सी तोड़कर भाग गई। तो वह आसानी से क्या बाघ रस्सी लाकर बुद्धू को दे दिया, बुद्धू के बाप को। फिर इसके बाद क्या हुआ, बुद्धू का बाप बोला, एक बहुत बड़ा सा क्या थैला चाहिए। तो मुरमुरा बेचने वाले सड़क से निकल रहे थे, शेर को यानी बाघ को देखकर मुरमुरे वाले वो सब छोड़कर भाग गए। तो वो क्या किया, बाघ वहाँ से थैला लाकर बुद्धू के बाप को लाकर दे दिया। इसके बाद बुद्धू का बाप बोला, एक चीज़ और चाहिए, एक बहुत बड़ा मुगदर चाहिए। तो जहाँ पहलवान मुगदर भाज रहे थे वहाँ बाघ पहुँच गया। बाघ को देखते ही पहलवानों ने दुमदुमा कर भाग लिया। वहाँ से बाघ क्या किया, वो जो मुगदर थे जिससे वो लोग भाजते हैं, कसरत करते हैं, उसको लाकर बुद्धू के बाप को दे दिया।
इसके बाद बोला कि अब मुझे ये इड़ी मिड़ी कीड़ी के बंधन का क्या चीज़ है ये दिखाओ। तो बुद्धू का बाप उस थैले, जो थैला लाया था उसको खोला और बोला इसमें आप घुस जाओ। तो बाघ क्या हुआ, उस थैले में तेज़ी से घुस गया। बाघ के घुसते ही बुद्धू का बाप थैले को बांध दिया रस्सी से, जो रस्सी लाया था। इसके बाद बाद क्या किया, जो मुगदर था उससे उस थैले में जो बाघ घुसा था मारने लगा। इतना मारा कि फिर इसके बाद बाघ बोला कि ये क्या हो रहा है। उसने पूछा कि भाई ये तुम क्या कर रहे हो। उसने चिल्लाया नहीं, अगर बाघ चिल्लाता तो उसकी बेइज्जती हो जाती, लेकिन वह कब तक नहीं चिल्लाता। बहुत ही ज़्यादा बुद्धू का बाप ने बाघ को मारा। इसके बाद क्या हुआ, कुछ देर बाद उस थैले से आवाज़ आनी बंद हो गई। तो बुद्धू का बाप सोचा कि बाघ जो है वो मर चुका है। उसने क्या किया, उस थैले को ले जाकर खेत में छोड़ दिया। यानी थैले में क्या था, बाघ था, बाघ को ले जाकर खेत में छोड़ दिया। फिर जब घर आया तो पाँच छः घंटे बाद क्या बाघ के पास थोड़ा होश आया, थोड़ा दम हुआ। उसने बोला कि बुद्धू का बाप शैतान, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, मैं तुम्हें खा लूँगा, मार मार दूंगा। तो यह सुनकर बुद्धू का बाप बहुत ही डर गया। फिर क्या हुआ, वह तीन चार दिन कमरे के अंदर ही अपने आप को बंद करके रखा। क्यों? क्योंकि वह बहुत ही डर गया था कहीं हमें बाघ खा न ले। फिर बाघ क्या किया, उसके दरवाजे के आसपास, उसके घर के आसपास टालता रहता था। फिर एक दिन बाघ ने क्या तरकीब सोची बुद्धू के बाप को मारने की। उसने कहा, एक आदमी की आवाज़ में बोला, भाई मुझे आग चाहिए, क्या मुझे आग दे दोगे? गांव में अधिकतर आप देखे होंगे कि एक दूसरे से लोग आग लेकर अपनी चूल्हा को जलाते हैं। तो बाघ इस तरह से बोला, आदमी की आवाज़ में बोला कि भाई मुझे आग चाहिए, आग दे दो। तो बुद्धू का बाप बोला, इस आवाज़ में भी मुझे बाघ की आवाज़ नज़र आती है। उसने क्या किया, बुद्धू का बाप बहुत ही चालाक था। उसने बोला कि भाई मैं बहुत बीमार हूँ, अगर आप अपनी लाठी मुझे मेरे दरवाजे के अंदर से डाल दो तो मैं तुम्हें आग दे दूँगा। तो अब बाघ को कहाँ से लाठी मिलती, उसने अपनी पूंछ ही दरवाजे के अंदर डाल दी। जैसे पूंछ उसने डाली, जो बुद्धू का बाप था उस बाघ के पूंछ को हंसिए से क्या काट दिया। बाघ चिल्लाता हुआ वहाँ से दुम दमा कर भागा। और क्या किया, इसके बाद जाने के बाद बुद्धू का बाप और डर गया। उसने सोचा कि अब क्या बाघ अपने दोस्तों को लाकर हमला कर देगा और मेरी जान ले लेगा। अगले दिन ऐसा ही हुआ। बुद्धू जो शेर बाघ था वह अपने कई दोस्तों को लेकर आ रहा था। यह देखकर बुद्धू का बाप जो है उसके घर के पीछे एक बहुत बड़ा सा पेड़ था, उस पेड़ पर जाकर चढ़ गया। तो जो शेर थे यानी जो बाघ थे वो आए और बुद्धू के बाप को दामा तमाम प्रकार की गालियाँ देने लगे और उसे मारने के लिए एक योजना बनाई कि जो सबसे बड़ा होगा वह नीचे बैठेगा, इसके बाद उससे छोटा, उससे छोटा, इस प्रकार से ऊपर जाकर हम उस बुद्धू के बाप को पकड़ लेंगे। तो उसमें सबसे बड़ा वही था जिस बाघ की बुद्धू ने का बाप ने पूँछ काट ली थी। तो पूँछ कटे बाघ ने बोला, उसको बैठने में दिक्कत होती, उसने एक गड्ढा देखा और उसमें बैठ गया। जब उसमें वो पूँछ कटा बाघ बैठ गया तो उसके ऊपर एक एक करके इस तरह से बाघ चढ़ने लगे। थोड़ी ही दूर और था, वो बुद्धू के बाप को पकड़ लेते। जिस गड्ढे में जो पूँछ कटा बाघ बैठा हुआ था उसमें एक केकड़ा रहता था। उस पूँछ कटे बाघ की सुगंध पाकर केकड़ा गया और उसे काट लिया। जब वह काट लिया तो पूँछ कटा बाघ वहाँ से खड़ा हुआ, बोला कि ऊपर भी बुद्धू का बाप, नीचे भी बुद्धू का बाप। इतने में सभी लोग धड़ाम से गिर गए और दुम दबा कर वहाँ से भाग गए। इसके बाद कभी भी वह बुद्धू के बाप के आसपास भी नहीं भटके। तो ये कहानी थी इंटरेस्टिंग। ये अधिकतर देखिए मैं बचपन में जब अपनी kahaniyan पढ़ा पढ़ा था वही मैं आपको सु-, सुना रहा हूँ। अगर कहानी आपको अच्छी लगी हो तो बहुत ही अच्छी बात होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।